चोरी के इरादे से विद्महिला की हत्या भूसे में विला शब। उसी के घर के भूसे में दवी मिली। घटना की जानकारी लगते ही छेत्र में सन्नादा खिच गया। आनन्फानम में पुलिस पहुची और FSL को टीम बुलाकर साक्ष एकत्र करवाए। बताया जाता है कि हीरा कली सिंग पती राजकरण सिंग अकेले अपने घर में रह रही थी। जबकि उनका बेटा कहीं बाहर रह रहा है। मा का फोन दो दिन से बंद होने पर बेटा बेटी घर पहुचे और तलाश शुरू की तो घर में बाहर से ताला बंद मिला। जिसकी शिकायश सेमरिया धाने में की गई। तो पुलीस ने गुमचुदी दर्ज कर पलाश कर रही थी। महिला के बेटे ने रात में तलाश की तो महिला को पुलीस में दबा हाथ दिखाई दिया। जिसके सुषना पुलीस को दी गई तो मौके पास पुलीस ने सौफ को बाहर निकलवाया और साक्ष एकत्र किये परिजिनों के माने तो घर से काफी मात्रा में समान चोरी हुआ जिससे माना जा रहा है कि सपत्ति के लारच में महिला की मौत के खाट उतारा गया सिलावन पुलिस साक्ष एकत्रित कर आरोप्यों की तलास में जूटी हुई है वहीं शौप को पोस्ट मार्टर के लिए आस्पिताल पहुचाया गया है स्रीमती हीरा कली बेड़ो है और अकेले रहती है उनका एक बच्चा बाहर नौपरी में है और दूसरी बच्ची जो है उसकी शादी हो चुती है परसुनों से उनका संपर्क नहीं हो पा रहा था बच्ची का कल वो घर आके देखिन को ताला लगा हुआ था तो जिसकी सुचना उनमें थाने में भी इनसान काया हुआ था आज वो बच्चे उसी घर में तलास्ते विए भुशा उल गए होंगे तो बुर्शा के घर में उस महिला का जो है हाद दिखता हुआ दिखा दे रहा हुआ संसा से यह सुचना में लिए तकाल पुलिस मौके के पहुँच गई है और वहां कारवाई की जा रही है अब उसको लास्त निकालने के बाद पंचनामा कारवाई होगी इसके बाद इस्तितिस पस्ठ होगी क्या ह प्रतम दिखता अब यह लास्त का पंचनामा हो जाए उसके बाद पता चलेगा अभी तो उशा के अंदर है कैसे पहुची वहां क्या हुआ एफसल टीम भी हमारी वहां पे पहुच चुकी है इसके बाद ही कारवाई समझ बहाई ही यह अगली क्या है